तो आप में से बहुत सारे लोग अपना नया लैपटॉप खरीदते हैं या कंप्यूटर खरीदते हैं, उसके बाद कंटेंट रिकॉर्डिंग की बात आती है तो महंगे महंगे कैमरे भी खरीदते होंगे। लेकिन जिनके पास महंगे कैमरे नहीं हैं और उन्हें अपने लैपटॉप और कंप्यूटर के लिए एक एचडी या 4K webcam की ज़रूरत है तो घबराने की कोई बात नहीं है। अब आपके पास चाहे Iphone है या आपका एंड्रॉयड फ़ोन है तो इस video में आपको बताने वाला हूँ कैसे बिल्कुल फ्री में Iphone या एंड्रॉयड को आप एक webcam की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं और वो भी 4K में अपनी रिकॉर्डिंग्स कर सकते हैं और बहुत सारी सेटिंग्स मिलने वाली हैं। फ्री एप्लीकेशन है, अगर आपके पास एक सिंगल वाईफाई राउटर यूज़ कर रहे हो तो कैसे Iphone या एंड्रॉयड को आप webcam की तरह इस्तेमाल कर सकते हो। चलिए बिना कुछ देर किए शुरू करते हैं। नमस्कार, मैं Abhimanyu Bhardwaj आपका स्वागत करता हूं mybigguide smart class में और हमेशा आपके लिए बहुत ही यूजफुल कंटेंट लेकर आता रहता हूं। अगर आप आगे भी ऐसे कंटेंट देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो इसके लिए हमको एक फ्री एप्लीकेशन की ज़रूरत होगी और ये फ्री एप्लीकेशन हमें मिलेगी कहाँ पे? ये मिलेगी हमें माइक्रोसॉफ्ट स्टोर के ऊपर। माइक्रोसॉफ्ट स्टोर से कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड करने के लिए छोटी सी एक माइक्रोसॉफ्ट आईडी की ज़रूरत होती है, तो आशा है वो आपने बना ली होगी। तो अभी आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे ऐप्स एंड गेम्स पे जाना है और यहाँ पे सिंपल आपको टाइप करना है camo स्टूडियो, ठीक है, एंड एंटर कर दीजिए। तो ये जो camo स्टूडियो है ये बिल्कुल फ्री एप्लीकेशन है, आपको यहाँ पे क्लिक करना है एंड इसको यहाँ से इंस्टॉल कर लेना है। camo के 10 मिलियन प्लस यूजर्स हैं और ये एप्लीकेशन वाकई में बहुत ज़बरदस्त है। एक बार इंस्टॉल कर लीजिएगा, फिर मैं आपको दिखाता हूँ आपको क्या-क्या इसमें और मिल जाता है। जब ये एप्लीकेशन इंस्टॉल हो जाएगी तो आपको यहाँ से इसे ओपन करना है या कंप्यूटर में से भी आप ये सिंपल डायरेक्टली ओपन कर सकते हैं। तो camo स्टूडियो यहाँ पे ओपन हो चुका है और अभी जो कैमरा प्रीव्यू आपको दिख रहा है वो मेरे लैपटॉप के कैमरे का है, जो मेरे इस साइड में यहाँ पे रखा हुआ है और क्वालिटी आप देख रहे हो किस तरह की आ रही है। लेकिन अब मुझे क्वालिटी और बेटर करनी है तो मैं अपने फ़ोन के कैमरे का भी इस्तेमाल कर सकता हूँ। अगर आपके लैपटॉप का कैमरा भी इसी तरह की क्वालिटी देता है तो आप अपने फ़ोन के कैमरे का भी इस्तेमाल कर सकते हो। यहाँ पे इस तरह के ये सारे जो ऑप्शन है वो आपको मिल जाएंगे। अब नया आपको इस पे कैमरा जोड़ना है या आपका Iphone है, आपके पास में एंड्रॉयड है, उसका कैमरा बहुत अच्छा है, वो आपको इसके साथ में कनेक्ट करना है। तो ये जो प्लस का आइकन है इस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप प्लस के आइकन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर open camera on your phone लिखा हुआ आ जाएगा। तो यहाँ पे एक छोटा सा एप्लीकेशन आपके फ़ोन में इंस्टॉल करना है। तो मैं सबसे पहले Iphone में इंस्टॉल कर लेता हूँ। तो यहाँ पे अभी मैंने जो camo ऐप है वो अपने Iphone में ओपन किया है और जैसे Iphone में आप ये ऐप ओपन करेंगे तो आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पे कंप्यूटर में आप देख रहे हैं कि एक क्यूआर कोड आपको नज़र आ रहा है और यहाँ पे फ़ोन में आपको कुछ इस तरह की स्क्रीन नज़र आ रही है। यहाँ पे आपको जाना है वाईफाई के आइकन पे, जो ये आइकन आपको यहाँ पे दिख रहा है, इस पे टैप करना है। और, और टैप करने से पहले ये ध्यान में रखना है कि आपके Iphone और कंप्यूटर में सेम वाईफाई नेटवर्क काम कर रहा हो। तो सेम वाईफाई से मैंने कनेक्ट कर लिया है। अब मैं इस आइकन पे टैप करूंगा और जैसे टैप करूंगा तो यहाँ पे जैसे व्हाट्सएप वेब का कैमरा ओपन होता है वैसे ही यहाँ पे एक स्कैनर ओपन हो जाएगा। अब इस स्कैनर से या इस कैमरे से मैं इस क्यूआर कोड को स्कैन करूंगा और ऐसा करते ही मेरे Iphone का कैमरा मेरे कंप्यूटर से पेयर हो जाएगा। अब आप देख सकते हो मैं जहां भी इस कैमरे को टर्न कर रहा हूं वहां ये कैमरा काम कर रहा है और इस कैमरे से रिलेटेड बहुत सारे सेटिंग्स यहाँ पे हमें दिखने लग जाएंगे। अब चलिए आगे उन सेटिंग्स को भी समझ लेते हैं। फिलहाल के लिए मैं अपने Iphone के कैमरे को अपने यहाँ स्टैंड पे लगा देता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। अभी जो कैमरा आप यहाँ पे देख रहे हो पीछे, वो मेरा बैक कैमरा है और मैं अगर चाहूँ तो इसको सेल्फी कैमरे में भी कन्वर्ट कर सकता हूँ। अब जिस तरह से मैंने अपने Iphone को कनेक्ट किया है उसी तरह से मैं अपने एंड्रॉयड फ़ोन के अंदर भी ये जो एप्लीकेशन है उसे इंस्टॉल कर लेता हूँ। एंड्रॉयड के अंदर भी हमने ये एप्लीकेशन इंस्टॉल कर ली है। अब अगर साथ में एंड्रॉयड भी हमें जोड़ना है, मतलब दो फ़ोन हमें एक साथ में जोड़ने हैं, तो बस यहाँ ये प्लस के आइकन पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे ये क्यूआर कोड आपको दिखाई देगा और एंड्रॉयड फ़ोन से भी सेम हम इस क्यूआर कोड को स्कैन कर लेंगे और स्कैन करते ही एंड्रॉयड फ़ोन भी हमारे कंप्यूटर के साथ में पेयर हो जाएगा। और देखिए इसका प्रीव्यू भी आपको यहाँ पे दिखने लग गया है। मैं सामने वाली जो स्क्रीन है अपनी वो दिखा रहा हूँ और अभी मैं टर्न करूंगा तो आपको मेरा चेहरा भी यहाँ पे दिखने लग जाएगा। ठीक है, तो अब यहाँ पे मैं इसकी कुछ सेटिंग्स दिखा देता हूँ। फ़ोन को भी मैं यहीं पे रख दूंगा एंड यहाँ पे आप देखोगे कि जब मैं ड्राइव वाले ऑप्शन पे जाता हूँ तो यहाँ पे Iphone और मेरा जो एंड्रॉयड फ़ोन है दोनों दिख रहे हैं। और अगर मैं Iphone पे क्लिक करूंगा तो सेम टाइम पे Iphone का प्रीव्यू मुझे दिखेगा एंड मैं अगर एंड्रॉयड पे क्लिक करूंगा या मैं अपने Z Fold 3 पे क्लिक करूंगा तो सेम टाइम पे मुझे अपने फ़ोन का प्रीव्यू दिखेगा। अब ये तो हो गया प्रीव्यू, लेकिन अभी वो बहुत अच्छे से नहीं आ रहा है। अगर मुझे सेल्फी कैमरा टर्न करना है या बहुत सारी चीज़ें और भी करनी है तो कैसे कर सकते हैं। तो इसके नीचे आप आएंगे, यहाँ पे जैसे आपने Iphone सेलेक्ट कर लिया तो सेम इसके नीचे आपको लेंस का फीचर दिखेगा। लेंस के फीचर को जैसे आप ओपन करेंगे तो आपके फ़ोन के अंदर जितने लेंसेज लगे होंगे उनकी लिस्ट आपके पास में आ जाएगी, जैसे अल्ट्रा वाइड, वाइड, टेलीफोटो और सेल्फी। तो अभी ये अल्ट्रा वाइड है, अगर इसको हम वाइड करेंगे तो ये कुछ इस तरह से आएगा एंड टेलीफोटो करेंगे तो ये कुछ इस तरह से आएगा, उतना ही Zoom हो जाएगा। और अगर मैं सेल्फी पे टर्न करता हूँ तो आपको इस समय मेरे सेल्फी कैमरे का जो व्यू है वो दिखाई दे रहा है। इसके नीचे ही आपको यहाँ पे आपके कैमरे का रेजोल्यूशन मिल जाएगा और अगर आप इसका फ्री वर्जन यूज़ कर रहे हैं तो आप 720 पिक्सल्स पे इसको यूज़ कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में। लेकिन अगर आपको 4K चाहिए या 1080 पिक्सल्स चाहिए तो आपको इसे परचेज़ करना पड़ेगा। तो परचेज़ करने की ज़रूरत क्या है, यहाँ पे भी बड़ी अच्छी क्वालिटी आपको मिल जाएगी। यहाँ से आप अपना जो फ्रेम रेट है यानी फ्रेम पर सेकंड का जो रेट है उसे चेंज कर सकते हैं। हमारे यहाँ पे जो स्टैंडर्ड रेट है वो 25 FPS है, तो आप 25 FPS पे से चेंज कर लीजिए अगर आपकी लाइट में आपको फ्लक्चुएशन दिखाई दे रहा है। तो ये आपके समझ में आ गया होगा। तो अभी मैं इसको दोबारा से अल्ट्रा वाइड पे लेके जाता हूँ। इसके बाद में यहाँ पे आपको मिल जाती है ऑडियो सेटिंग। तो यहाँ पे आप अपने आपके कंप्यूटर या लैपटॉप से कोई भी माइक अगर कनेक्टेड है तो आप उसको यहाँ से सीधे सीधे कनेक्ट कर सकते हो और ऑडियो को रिकॉर्ड कर सकते हो। इसके अलावा नीचे आपको Iphone का जो माइक है, Iphone का जो कैमरा है, उसकी भी रिकॉर्डिंग आपको सीधे सीधे यहाँ पे मिल जाएगी अगर माइक नहीं लगा है।
इसके नीचे आपको कुछ प्रीसेट्स मिलते हैं। प्रीसेट्स माने आप यहाँ पे अलग अलग तरह के जो कलर ऑप्शंस हैं उनको इस्तेमाल कर सकते हो। जैसे मैं यहाँ पे कोई एक कलर ऑप्शन सेलेक्ट करूँगा तो वही मेरे इस फ़ोन के जो कैमरे में आपको कलर्स दिखाई देने शुरू हो जाएंगे। इसके नीचे आपको जो सीन और वाटरमार्क का ऑप्शन मिल जाता है। अब मान के चलिए यहाँ पे आपको आपका नाम डालना था, तो सबसे पहले मैं यहाँ से सेल्फी कैमरा कर लेता हूँ। एंड यहाँ पे आपको आपका नाम डालना था तो आप यहाँ पे ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे और देखिए आपका नाम, आपके चैनल का नाम और सारी डिटेल यहाँ पे आ जाएगी रिकॉर्डिंग के समय ही। अगर आप ये वाला सीन सेलेक्ट करते हैं तो आप देखो यहाँ पे आपका नाम आ जाएगा नीचे और आपकी डिटेल रहेगी। इसके अलावा ये अलग-अलग तरह के जो सीन हैं आप उनको सेलेक्ट कर सकते हैं और आप अपनी फर्म का नाम डाल सकते हैं, कोई एक फ्रेम लगा सकते हैं यहाँ पे जैसे आप चाहें, और वो जो फ्रेम है वो सेम टाइम पे आपको आपके कैमरे में दिखाई देता रहेगा। तो देखा आपने, कंप्यूटर की जो जानकारी है वो हर चीज़ को आसान बना देती है, आपकी कई समस्याओं का समाधान कर देती है। और आजकल तो हर जगह, हर फील्ड, हर जॉब में कंप्यूटर की नॉलेज होना अनिवार्य है। लेकिन ये सीखेंगे आप कहाँ से? तो आपके लिए मैंने शुद्ध सरल हिंदी भाषा में एक बहुत ही बेहतरीन कंप्यूटर कोर्स तैयार किया है, जिसमें 22 से ज़्यादा प्रोफेशनल कोर्स हैं और ये जो कोर्स है ये ऑफलाइन मोड में है, यानी इसके लिए आपको इंटरनेट की भी आवश्यकता नहीं है। स्क्रीन पे ये जो लिस्ट दिख रही है ये 22 के 22 कोर्स आपको ऑफलाइन मोड में इस पेन ड्राइव के अंदर आपके घर पर भेजे जाएंगे। और अभी इस कोर्स पर चल रहा है पूरे 80% का डिस्काउंट, यानी हमारा समर कैंप ऑफर अभी चालू है, जिसमें आप इस कोर्स को केवल और केवल चौबीस सौ निन्यानवे रुपये में ले सकते हैं। इसके लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करिए और इससे संबंधित आपको जो भी जानकारी चाहिए आप हमारे टीम मेंबर मनोज और तरुण से बात कर सकते हैं। उनका नंबर मैंने यहाँ पे नीचे स्क्रीन पे दे रखा है, या फिर आप हमारी website offline dot P C skill dot in पर जा सकते हैं। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। इसके बाद नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको मिल जाता है फ्रेमिंग का ऑप्शन। अब फ्रेमिंग का ऑप्शन क्या क्या करता है, यहीं से मैं अपने कैमरे को Zoom कर सकता हूँ। यहीं से ये वाला जो दूसरा ऑप्शन है ये है ऑटो विदाउट Zoom, तो ये मुझे ट्रैक करता रहेगा। मैं यहाँ पे इस ऑप्शन को अगर सेलेक्ट करूँगा और कहीं भी मूव होता हूँ इस तरह से, तो ये सेम टाइम पे मुझे हमेशा ट्रैक करता रहेगा, मैं जिधर भी मूव करूँगा उस हिसाब से। ठीक है, अगर मैं फ्रेम से बाहर जाऊँगा तब भी ये मुझे ट्रैक करेगा मेरे फ़ोन की तरह ही। तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ से कर सकते हैं। इसके अलावा अपने फ़ोन का जो रोटेशन है उसको बदल सकते हैं। यहाँ से आप रोटेशन को इस तरह से भी कर सकते हैं, जैसे आपको कैमरा रोटेट करना हो बिल्कुल वैसे। इसके अलावा इस साइड में आपको इमेज एनहांस का ऑप्शन मिल जाएगा। जैसे अभी आपको पीछे वाला जो एरिया है, मैं थोड़ा सा पीछे और कर देता हूँ इस कैमरे को ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। तो इसके अलावा पीछे वाला जो एरिया है इसको आपको ब्लर करना है तो ये वाले ऑप्शन पे आप टैप करेंगे, आपका पीछे का जो एरिया है वो ब्लर हो जाएगा। और बिल्कुल ही ब्लर करना है, कुछ दिखाई ना दे तो ये यूज़ करिए।
ग्रीन स्क्रीन पे लेके जाना है तो इस ऑप्शन को टैप कर दीजिए, सारा जो एरिया है पीछे ग्रीन स्क्रीन आ जाएगी, सब कुछ हट जाएगा। और यहाँ पे आपको मिल जाता है स्पॉटलाइट का ऑप्शन। स्पॉटलाइट मैं आपको यूज़ करके दिखा देता हूँ। कैमरे को थोड़ा सा मैं यहाँ पे सेट करूँगा, ठीक है। कैमरा मैंने सेट कर दिया। अब स्पॉटलाइट जैसे मैं यहाँ से ऑन करूँगा वैसे बाकी सारा जो एरिया है वो डार्कर हो जाएगा और सिर्फ मेरा, मैं जो हूँ वो लाइट आपको दिखाई दूंगा। देखो पीछे लग रहा है, पीछे ये बाकी एरिया डार्क हो गया है और जहाँ भी मैं इधर उधर होके जा रहा हूँ वो आपको लाइट दिखाई देगा। स्पॉटलाइट को आप अपने हिसाब से मैनेज कर सकते हो, अंतर आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा। इसके अलावा यहाँ पे फिल्टर्स दे रखे हैं। इसके अलावा यहाँ पे ए आर का ऑप्शन दे रखा है, जैसे ए आर में आपको बैकग्राउंड म्यूट कर सकते हो, इमोजी फेस बना सकते हो। मैं यहाँ पे कोई भी इमोजी अपने फेस पे लगा सकता हूँ। इसके अलावा यहाँ पे इनविजिबल वाला ऑप्शन है, मैं सेम टाइम पे अपने कैमरे को यूज़ करते समय ये इस तरह से इनविजिबल भी हो सकता हूँ। इसके अलावा यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन दे रखे हैं, आप ए आर we are वाले बहुत सारे जो इफेक्ट हैं वो यहाँ इस्तेमाल कर सकते हो। इस तरह के कई सारे जो इफेक्ट हैं वो यहाँ पे आप इस्तेमाल कर सकते हो और सेम टाइम पे आप उनको यूज़ कर सकते हो। तो मैं अब ये ए आर वाले जो इफेक्ट हैं इन्हें यहाँ से बंद कर देता हूँ। अब आ जाता है आपके कैमरे के जो प्रो ऑप्शन है वो, वो यहाँ पे आ जाते हैं, जैसे आपको एक डी एस एल आर कैमरे में मिलते हैं। यहाँ पे आप एक्सपोजर घटा बढ़ा सकते हो, शटर स्पीड को चेंज कर सकते हो, I S O को चेंज कर सकते हो और यहाँ से आपको मिल जाता है आपके कैमरे के कलर और वाइट बैलेंस को मैनेज करने का ऑप्शन, ब्राइटनेस मैनेज करने का ऑप्शन, सेचुरेशन मैनेज करने का ऑप्शन, कॉन्ट्रास्ट मैनेज करने का ऑप्शन। तो ये बहुत सारे ऑप्शन आपको इस कैमरे के अंदर मिल जाते हैं। अब ये कैमरा एक webcam की तरह काम करता है कि नहीं, तो बिल्कुल webcam की तरह काम करता है। आप कोई भी एप्लीकेशन इससे अगर यूज़ करेंगे, जैसे फिल्मोरा में आप इसे यूज़ कर सकते हैं, गूगल मीट में आप इसे यूज़ कर सकते हैं, और भी जो एप्लीकेशन है जिस पे आप ऑनलाइन कॉन्फ्रेंसिंग करते हैं वहाँ पे ये एप्लीकेशन बहुत अच्छे से काम करती है। चाहे आपका एंड्रॉयड फ़ोन हो चाहे आपका Iphone हो, गजब तरीके से काम करती है। मैंने कई सारे तरह से इसे यूज़ करके देख लिया है। अच्छा, यहाँ पे एक चीज़ और आपको बतानी है, ये जो जितनी आपको चीज़ें यहाँ पे दिख रही हैं, आ, ये आपको कैसे इस पे अप्लाई करनी है। तो ये जो कैमरे का जो आइकन है ये आपको यहाँ पे दिख रहा है, इस पर टैप करिए और यहाँ पे सेटिंग के ऑप्शन पे चले जाइए। सेटिंग के ऑप्शन पे यहाँ पे आपको लाइसेंस, आपके जितने भी फ़ोन या एंड्रॉयड फ़ोन कनेक्टेड है वो आपको दिख जाएंगे। रिकॉर्डिंग कहाँ पे जाके सेव होगी वो सारे ऑप्शन दिख जाएंगे। इसका इनपुट चैनल कौन सा रहेगा, स्टूडियो रहेगा या मोनो रहेगा, वो दिख जाएंगे। और यहाँ पे जो सीन्स आपके हैं जिस पे आप टेक्स्ट लिखा हुआ आ रहा है, जिसमें प्रोफाइल पिक्चर है, नाम है, सोशल मीडिया के अकाउंट्स हैं, ईमेल आईडी है, लोकेशन है, ये सारी चीज़ आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। अब ये सब कुछ यहाँ पे जो ऐड करोगे आप, वो आपको यहाँ पे डिस्प्ले होना शुरू हो जाएगा। जैसे अगर मैं यहाँ पे मेल आईडी डाल देता हूँ और इसे यहाँ से मैं क्लोज कर देता हूँ, तो अगली बार जब मैं कहीं पे क्लिक करूँगा तो वो मेल आईडी आपको यहाँ पे डिस्प्ले करेगी। तो इस तरह से आप इस एप्लीकेशन का इस्तेमाल कर सकते हो। और एक और गजब की चीज़ बता रहा हूँ कि यहाँ पे सीधे जो आपको कैमरा दिख रहा है उसकी सीधे सीधे आप रिकॉर्डिंग भी कर सकते हो। यहाँ पे आपको रिकॉर्डिंग का ऑप्शन मिलता है, जैसे आप इस बटन पे टैप करोगे वैसे आपके Iphone के कैमरे से या एंड्रॉयड के कैमरे से डायरेक्टली रिकॉर्डिंग आपके कंप्यूटर में सेव होना शुरू हो जाएगी। मैं इस पर क्लिक करूंगा और देखो यहाँ पे रिकॉर्डिंग शुरू हो गई। इसको स्टॉप करते ही रिकॉर्डिंग आपके जो फोल्डर अभी आपने सेटिंग में जाके सेव किया है वहाँ पे जाके वो सेव हो जाएगी। या इसके अलावा अपनी रिकॉर्डिंग के लिए अलग अलग फोल्डर्स को भी सेलेक्ट कर सकते हो। तो आशा करता हूं कि इस video के अंदर जो मैंने आपको एप्लीकेशन बताई है वो एप्लीकेशन आपके बहुत काम आई होगी और आगे भी आपको जब भी इस तरह का कंटेंट रिकॉर्ड करना होगा तब आप इस एप्लीकेशन का यूज़ करोगे। मुझे फीडबैक ज़रूर देना कि ये एप्लीकेशन आपको कैसी लगी। आपने बहुत देर ये video देखा है, आपका बहुत बहुत धन्यवाद शुरू से लेकर आखिर video देखने के लिए। और अगर आगे भी आपको इस तरह के वीडियोज़ देखने हैं तो नीचे कमेंट करके बताइएगा। अगर video आपको अच्छा लगेगा तो आगे भी आपके लिए ऐसी ही फ्री एप्लीकेशंस लेकर आता रहूँगा। मैं मिलता हूँ आपसे अगले video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।